हेलो फ्रेंड, नमस्कार। हरियाणा में होगी एक नई भर्ती, कुल पद चार हजार। योग्यता सिर्फ बारहवीं पास पर एक बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है। बिना किसी टेस्ट के डायरेक्ट भर्ती होने वाली है, जिसकी घोषणा स्वयं सीएम मनोहर लाल खट्टर ने की है। कुल पद चार हजार पर बारहवीं बेस पर ये जो डायरेक्ट भर्ती होने वाली है, इसमें बिना किसी टेस्ट और बिना किसी इंटरव्यू के डायरेक्ट बारहवीं बेस पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। कैसे होगी भर्ती, क्या कुछ प्रक्रिया होगी, पूरी डिटेल से जानने के लिए वीडियो को आखिरी तक देखें। और यदि आप चैनल अपडेट्स इंडिया पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो कुल जो 4000 पदों पर भर्ती होने वाली है, ये जो भर्ती है एक बारहवीं पास पर होगी और इसके लिए सीएम ने खुद अपनी घोषणा की है। व्यायामशालाओं में योग वॉलंटियर भर्ती किए जाएंगे। आयुष जो विभाग है उसमें भी ये सेवा देंगे। आयुष विभाग की हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हॉस्पिटल्स खोली गई हैं, उनके लिए भी और व्यायामशालाओं के लिए जो भर्ती है इसमें की जाएगी। मुख्यमंत्री मनोहर लाल की अध्यक्षता में योग परिषद की बैठक में लिया गया फैसला, वॉलंटियर जिला परिषदों के माध्यम से लगाएंगे, उसी गांव या आसपास के गांवों के नियुक्त होंगे, उनको प्राथमिकता मिलने वाली है। इसके लिए सरकार ने कहा है कि सरकार ने हरियाणा योग परिषद के चेयरमैन डॉक्टर जगदीप आर्य ने राज्य में चलाई जा रही योग गतिविधियों को प्रस्तुति किया और इनको वॉलंटियर लगाने की जो प्रक्रिया है उसकी जानकारी दी है। इसकी जानकारी के लिए इन्होंने आयु सीमा निश्चित की है 18 से 35 साल। वॉलंटियर की जो आयु सीमा है वो 18 से 35 साल होनी चाहिए। जो योग्यता है वो हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड से हो या फिर सीबीएसई से टेन प्लस टू यानी बारहवीं पास होना चाहिए। और जो राष्ट्रीय लेवल पर 16 संस्थान हैं जो मान्यता प्राप्त हैं, उनमें किसी से भी योग में फर्स्ट लेवल का या इसके समकक्ष कोई डिप्लोमा हो या फिर एक साल का जो डिप्लोमा है वो होना चाहिए। और वो जो योग वॉलेंटियर है उसको हरियाणा विकास कौशल मिशन के तहत जो है कौशल विकास विश्वविद्यालय पलवल से नेचुरोपैथी या फिर फिजियोथेरेपी भी उनको फ्री में कोर्स करवाया जाएगा, ताकि वो दो दो घंटे योग के बाद आयुष विभाग में अपनी सेवाएं दे सकें। इसके साथ इन्होंने इसकी जो टाइमिंग है वो भी फिक्स की है। इस प्रकार उनके आठ घंटे की ड्यूटी होगी और मिनिमम जो मानदेय है वो ग्यारह हज़ार रुपये जो है वो बेसिक जो मिनिमम सैलरी है वो मिलने वाली है। ग्यारह हज़ार रुपये न्यूनतम वेतन जो है फिक्स किया है।
बैठक में इस बात का निर्णय लिया कि इस योग वॉलेंटियर के जो कामकाज की निगरानी के लिए नियमित भर्ती होने तक हर जिले में आउटसोर्सिंग पॉलिसी के तहत आयुष कोच भी लगाएंगे, यानी इनके तहत आयुष कोच भी लगाए जाएंगे। और इसके लिए शैक्षणिक योग्यता जो खेल विभाग में कोच लगाए जाते हैं उन्हीं बेस पर इनकी शैक्षणिक योग्यता है वो निश्चित की जाएगी। प्रथम चरण में हजार व्यायामशालाओं का निर्माण कार्य है वो जारी है और उनके लिए कुल चार हजार से अधिक जो पद हैं वो भर्ती किए जाएंगे। साथ ही इन्होंने कहा है कि पाँच सौ निन्यानवे जो व्यायामशाला है उनका कार्य पूर्ण हो चुका है और 150 का जो है अंतिम चरण में है, यानी इनके लिए बहुत जल्द भर्ती निकलने वाली है। साथ ही इन्होंने कहा है कि प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों में खोली जा रही योग व व्यायामशालाओं में जो वॉलेंटियर लगेंगे इसके लिए इन्होंने पूरी दिशा निर्देश मनोहर लाल जो प्रधान सचिव राजेश खुल्लर, स्वास्थ्य विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव है जो हैं राजीव अरोड़ा, इन सभी ने बैठ करके ये निर्णय लिया है। इन्होंने यहाँ पर दिया है कि प्रदेश के उद्देश्य से 419 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में 419 आयुष चिकित्सक, 419 आयुष फार्मासिस्ट, 419 सेवादार और इतने ही अंशकालिक स्वीपरों के पद सर्जित करने का निर्णय लिया है। यानी ये जो पद हैं फिलहाल ये पद आपके निर्णय जो है जारी कर दिया है। और इसके पश्चात इन्होंने कहा है कि 528 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और 131 सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र कार्यरत हैं। इनके लिए पीएचसी में 109 पीएचसी में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत आयुष स्टाफ नियुक्त किया जा चुका है और बाकी जो पोस्टें स्वीकृत होंगी वो भी की जाएंगी। इन्होंने इन पर साफ दे दिया है कि टाइमिंग क्या रहेगा, न्यूनतम वेतन क्या रहेगा, योग्यता क्या रहेगी, ये सभी फैसले इन्होंने लिए हैं हरियाणा सरकार ने। बारहवीं पास ओनली शैक्षणिक योग्यता और ग्यारह हज़ार रुपये न्यूनतम मानदेय होगा और आठ घंटे आठ आवर्स आपका जो वर्किंग आवर है वो ये रहने वाला है। तो ये एक बड़ी खुशखबरी है जिन साथियों ने ग्रेजुएशन बारहवीं पास कर रखी है और एक भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे डायरेक्ट भर्ती का, तो ये जो भर्ती है सीधे जो डायरेक्ट भर्ती है वो आपको मिलने वाली है। यही भर्ती की सूचना आप लोगों तक शेयर करनी थी इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो कैसी लगी, इस भर्ती के प्रति आपकी क्या राय है, ज़रूर कमेंट्स करें। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो अपडेट्स इंडिया चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और अपने साथियों तक जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। आपने वीडियो यहाँ तक देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।